कांग्रेस का अकाउंट फ्रीज नहीं हुआ है, लोकतंत्र फ्रीज हुआ है। हम अपने पोस्टर भी नहीं छपवा पा रहे, हमारे नेता एक जगह से दूसरी जगह फ्लाइट में तो क्या रेल से भी ट्रैवल नहीं कर सकते क्योंकि पैसा ही नहीं है। हम पार्टी फंड का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं और ये सब कुछ जानबूझकर चुनावों के पहले किया गया है ताकि कांग्रेस चुनाव लड़ ना सके। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और ये सारी बातें कांग्रेस के बड़े नेताओं की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही गई है। अजय माकन, मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, ये सब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे और एक सुर में सरकार के ऊपर, बीजेपी के ऊपर तमाम तरह के आरोप लगाए गए। अब बड़ी बात यह है कि वाकई कांग्रेस जो सवाल खड़े कर रही है, जो आरोप लगा रही है, उसमें दम है क्या? सच में चुनावों के ठीक पहले कांग्रेस के खाते इसलिए सीज कर दिए गए ताकि कांग्रेस चुनाव ना लड़ सके, बीजेपी को आसानी से जीत मिल जाए? इन सभी का जवाब आपको दूंगी, लेकिन News18 India के यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कीजिए। अब बड़ा सवाल, कांग्रेस कैसे सफेद झूठ बोल रही है, ये समझने के लिए आपको इनकम टैक्स के सेक्शन 13A को समझना होगा। सेक्शन 13A जो साफ तौर पर यह बताता है कि कोई भी राजनीतिक दल, वो चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सपा हो, बसपा हो, जेडीयू हो, आरजेडी हो, शिवसेना हो, तृणमूल कांग्रेस हो, कोई भी पार्टी, पूरब से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, भारत में जितनी भी राजनीतिक पार्टी है उन्हें किसी भी तरह का कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। जी हां, इनकम टैक्स का सेक्शन 13A यही बात बताता है। तो इस लिहाज से तो कांग्रेस को भी कोई टैक्स नहीं देना चाहिए। देखिए 13A इनकम टैक्स में छूट की बात कहता जरूर है, लेकिन कुछ शर्तों के साथ। मसलन आपको बैलेंस शीट अपनी बनानी होगी, आपको अपनी इनकम, कितना खर्च आपने किया, डोनेशन कहां से मिला और ऑडिट, इन सारी चीजों का रिकॉर्ड रखना होगा और इन सारी चीजों का रिकॉर्ड इनकम टैक्स को देना होगा। आपको टैक्स नहीं देना है, लेकिन टैक्स फाइल जरूर करना है। तो जितनी भी शर्तें हैं उनका पालन अगर ये राजनीतिक पार्टियां समय पर करती हैं, समय पर, तो फिर एग्जम्पशन मिलता है। लेकिन समय सीमा पूरी होने के बाद किसी भी तरह का कोई एग्जम्पशन इन पार्टियों को नहीं मिलेगा। इनकम टैक्स के 13A यही बताता है। अब कांग्रेस से चूक यहीं पर हुई क्योंकि समय सीमा का उसने पालन नहीं किया। अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अजय माकन ने खुद इस बात को माना है कि इनकम टैक्स फाइल करने में 45 दिन की, डेढ़ महीने की हमसे देरी हुई। अब ये तो हम सभी जानते हैं कि वो दौर गया जब इस साल का इनकम टैक्स 3 साल बाद जमा कर दो, या फिर 3 साल 4 साल पहले के इनकम टैक्स में कुछ फेरबदल कर दो, उसमें एडिट कर दो कुछ। अच्छा, अभी नहीं जमा हो पाया तो अगले साल दे देंगे, हाँ थोड़ा सा उसमें जो हमें आ, आ, पैसे जमा करने होंगे वो करने के बाद हमारा इनकम टैक्स फाइल हो जाएगा। वो समय गया। हाँ, एक दो बार इनकम टैक्स रिटर्न जमा करने की तारीख को सरकार आगे पीछे जरूर करती है, लेकिन आप 2 साल पुराना टैक्स भी जमा कर दें, 3 साल पुराना कर दें, 5 साल पुराना कर दें, वो समय अब जा चुका है।
ये पूरा मामला 2018-19 का है, जब कांग्रेस की तरफ से तमाम शर्तें जिनका पालन करना जरूरी है 13 ए के तहत वो पूरी नहीं की गई। और फिर उसके बाद जैसा मैंने आपको बताया आप एग्जम्पशन के भागीदार नहीं होते हैं और फिर उसके बाद धारा आती है 220-21, इसमें रिकवरी का प्रावधान है। तो उसी रिकवरी के प्रावधान के तहत कांग्रेस से फिर रिकवरी की गई कानून सम्मत तरीके से। जो कांग्रेस ये कह रही है नहीं जानबूझकर किया गया, भाई जानबूझकर नहीं किया गया, कानून सम्मत तरीके से धारा 220-21 के तहत जो बातें कही गई हैं कलेक्शन एंड रिकवरी, बस उसी के तहत कांग्रेस से 135 करोड़ रुपए मांगे गए हैं। और यह भी कहा गया है कि ये 135 करोड़ रुपए छोड़कर बाकी पैसों का आप इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ये 135 करोड़ रुपए तो रिकवरी के हैं जो कि कांग्रेस को अपने खाते में रखना जरूरी है, क्योंकि जब फैसला आ जाएगा इस पूरे केस का तो संभवतः वो पैसे कांग्रेस को देने होंगे। अब उसके ऊपर की जितनी भी राशि कांग्रेस के पास है, मतलब वो पैसा जो इनकम टैक्स का है कांग्रेस के खाते में इस वक्त, उन पैसों को अगर छोड़ दिया जाए तो फिर बाकी पैसा जो है वो कांग्रेस का ही है, वो करे इसका इस्तेमाल जैसे मर्जी। अब यही इतनी सी बात कांग्रेस को समझ नहीं आ पा रही है, या शायद समझ आ गई है लेकिन झूठ फैलाने की कोशिश की जा रही है, और इसीलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा गया आज की लोकतंत्र खतरे में है। अब जरा आप समझिए कि इनकम टैक्स के 13 ए का पालन किया गया, धारा 220-21 का पालन किया गया और फिर उसके बाद उसी के तहत कांग्रेस से रिकवरी की जा रही है। और खुद अजय माकन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कह भी चुके हैं। तो अपनी बातों को सार्वजनिक मंच पर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कांग्रेस कह भी पा रही है, जनता के सामने रख भी पा रही है, न्यूज चैनल उसे दिखा भी रहे हैं, तो फिर लोकतंत्र खतरे में कैसे हुआ? कांग्रेस का ये जो पूरा गड़बड़ झाला है, इनकम टैक्स विभाग जो पैसे कांग्रेस से मांग रहा है वो पैसे जो कांग्रेस की तरफ से नहीं दिए जा रहे हैं और अब विक्टिम कार्ड खेला जा रहा है, इसके ऊपर आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में बताइए।